राम राम भाई और बहनों। भाइयों, आज हर इंसान के दोस्त कम है और दुश्मन ज़्यादा है। ये बिल्कुल सही बात है कि दोस्त कम है और दुश्मन ज़्यादा है। कारण कि सामने वाले की प्रगति को इंसान पचा नहीं पाता और वो उससे ईर्ष्या करने लग जाता है, जलन करने लग जाता है कि ये मेरे से ज़्यादा आगे क्यों बढ़ रहा है। बस यही दुश्मनी का कारण यहीं से बनता है और दुश्मन ज़्यादा बढ़ते जाते हैं, दोस्त कम होते जाते हैं, ये हर इंसान पे लागू होता है। तो जिस किसी के इस प्रकार की दुश्मनी से जो परेशान है, उसके लिए एक छोटा सा मंत्र बता रहा हूँ आपको। ये मंत्र सिद्ध करके और ये मंत्र कर लेना आप, उसके बाद में देखना कि जिस पे भी आजमाओगे वही दुश्मन आपके कदमों की धूल बनता नजर आएगा, आपके कदमों में गिर जाएगा, आपका दोस्त बन जाएगा। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको इस मंत्र के 1100 जप करके सिद्ध कर लेना है, जो कि मंत्र मैं यहाँ आपको दे दूंगा और आप उस मंत्र को याद कर लेना। याद करके 1100 जप करना है उसकी, यानी 11 माला आपको करके उसको सिद्ध करना है। और उसके बाद में मैं आगे का बताऊंगा, पहले मंत्र बता देता हूँ। मंत्र छोटा सा मंत्र है जो यहाँ मैं आपको दे रहा हूँ, मंत्र आप यहाँ से ले लेना। मंत्र है कि ओम जल की जोगलिनी पताल का नाग, जिस पर भेजूं तिस पर लाग, सोते सुख न बैठे सुख, फिर फिर देखे मेरा मुख, मेरी बांदी छूटे तो बाबा नार सिंह की जटा टूटे। ये इतना मंत्र है। तो आपको किस प्रकार करना है, उसके बाद में आपने सिद्ध कर लिया इस मंत्र को, उसके बाद में जो भी आपसे अदावत रखता हो, जो दुश्मनी रखता हो, जो आपको मतलब बिल्कुल ही चाहता नहीं हो, ऐसे इंसान पे आजमाने के लिए आपको क्या करना है कि किसी भी शनिवार को उसको जब वो कहीं जाता है तो उसके बाएं पैर की तीन कदमों की, बाएं बाएं पैर की तीन पैरों की उसकी मिट्टी उठा लेना, वो ले आना, लाके अपने पास में रख लेना। और फिर क्या करना है कि एक पतासा लेना है, उस पतासे के अंदर चार लौंग रखने हैं। पतासे को थोड़ा सा ऊपर से तोड़ के उसके अंदर चार लौंग रख लेना। और फिर कहीं ऐसी जगह पानी का स्रोत, जैसे तालाब है या कोई नाला चल रहा है, खेतों में पानी लगाते हैं तो नाले में पानी होता है, या कोई छोटी नहर के किनारे आप चले जाना और उसमें डुबकी लगाकर, यानी अपना सिर को पानी के अंदर डुबोकर, और ये सात बार मंत्र बोलना है।
एक बार में एक सांस में पूरा नहीं कर सको तो सातों बार आपको पानी में डुबकी लगा के ही मंत्र बोलना है। और फिर क्या करना है कि वापस आ जाना है और उसके पैर की मिट्टी तो जो उसके पैर की मिट्टी लाए हैं वो हमारे कहीं भी आंगन में या बाहर जगह खाली पड़ी हो, कहीं भी आप खड्डा खोद के उसमें गाड़ देना। और जो चार लौंग लाए हो वो चार लौंग आप उस पतासे में से निकाल कर, जो अभिमंत्रित किए हैं वो पतासे में से निकाल कर और पीस कर किसी भी प्रकार से उस दुश्मन को खिला देना, चाहे पान में खिला देना, चाहे कोई खाने वाली चीज़ में खिला देना, चाहे किसी पीने वाली चीज़ में थोड़ी सी पाउडर डालकर उसको खिला देना, पिला देना, वही दुश्मन आपके चरणों की धूल बन जाएगा और आपके सामने गिड़गिड़ाता हुआ नजर आएगा। ये हमारा पिताया हुआ एकदम से परीक्षित है, एकदम से हमारा ये बहुत से लोगों का आजमाया हुआ है, किया हुआ है। आप भी आजमाएंगे तो आपको सफलता मिलेगी। तो ये करके देखना। कल फिर एक वीडियो के साथ मैं आपसे मिल रहा हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।